नमस्कार आदापसूस स्वागतम आप सबका स्वागत है मेरी चैनल TV Talk with Fund and Rock में दोस्तों कहते हैं कि कुछ रेकोर्ड तूटने के लिए ही बनते है तो आज हम एसे ही फिल्मों के रेकोर्ड के बारे में बात करने वाले है दुनिया का हर स्टार चाहता है कि उनकी मुवी कोई रेकोर्ड बनाए जो कोई भी न तोड़ सके और वो इस रेकोर्ड को बनाने के लिए जी जान लगा देता है फिल्मी दुनिया में ऐसे कई सारे रेकोर्ड है जो तूटे है बाट कोई रेकोर्ड ऐसे है जो आज भी बरकरार है तो आज हम ऐसे ही रेकोर्ड की बात करने वाले है दोस्तो मैं आपको एक बात कहना चाता हूँ कि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं गिया तो जरूर कीजिए और हाँ बेल आइकन को जरूर दबाईएगा कैप्टन अमेरिका जैसे लोगप्री सूपरहेरो देने वाले एमसियो की सीरीज विश्वो में सबसे ज्यादा कमाई करने वाले फिल्म सीरीज है इस सीरीज में अब तक 20 फिल्में बनाई गई है और इस सीरीज की कूल कमाई होते है 17.53 बिलियन अमेरिकन डॉलर जो की भार दूसरा रेकॉर्ड है सबसे ज्यादा कमाई का वो वो जैम्स कैमरून की अवतार मून के नाम है ये एक साइंस पिक्षन मूवी है 2009 की साल में रिलीज हुई इस मूवी ने अब तक कुल 18,051 करोड की कमाई की है जो की अपने आप में बड़ा रेकॉर्ड है और आज भी वो मर्करा है तो दोस्तों आए हम आगे बढ़ते हैं हमारे तीसरे रेकॉर्ड पर अगर आपको डाइनोसर की मूवी पसंद है तो इस मूवी पर आप जरूर देखिए सन 2018 में रिलीज हुई इस मूवी ने मात्र तेरा दिनों में ही 7,000 करोड की शांदार कमाई की है और कम से कम समय में 7,000 करोड की कमाई का रेकॉर्ड बनाते है दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे यानि कि DDLJ इस मूवी को तो भला कौन नहीं जानता सन 1995 में रिलीज हुई यह मूवी एक चबरदस लव स्टोरी मूवी है इस मूवी ने सबसे ज्यादा दिनों तक सिनोमा गर में चलने का रेकॉर्ड अपने नाम किया है इस मूवी को रिलीज हुए 24 साल से भी ज़्यादा समय हो चुका है लेकिन यह मूवी आज भी मूंबई के मराठा मंदिर में चल रही है अगर आप मारवल के फैन है तो इस मूवी को तो आपने मिस नहीं किया होगा अगर आप नहीं है तो हो जाएए क्योंकि बात जब सूपर हीरो मूवी की आती है तो मारवल सूपर हीरो मूवी का बाप है सन 2018 में रिलीज हुई और अवेंजर्स की तीसरी फिल्म के नाम भार्ती बॉक्स ओफिस पर सबसे ज़्यादा कमाई करने का रेकॉर्ड है इस मूवी ने भार्ती बॉक्स ओफिस पर 227 करोल का शांदार और जांदार कलेक्शन किया था ओए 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 दोस्तों इस मूवी की तो बात ही क्या गरे क्योंकि ये मेरी एक फेवरिट मूवी है सन 2008 में रिलीज हुई और क्रिस्टोफर निलोन द्वारा निर्देशी तो डार्क नाइट के नाम सिंगल सुपर हीरो में सबसे ज़्यादा कमाई का रेकॉर्ड अपने नाम कर रखा है इस मूवी ने कूल मिना के 1.087 मिलियन डॉलर की कमाई की है इस मूवी में हीरो से ज़्यादा तो विलन जोकर के चर्चे है इसी बीच थोर, एकवामेन जैसी कई सुपर हीरो वाली मूवी आई और गई पर यह रेकॉर्ड तो सिर्फ डार्क नाइट के नाम है हमारा अगला रेकॉर्ड इंडियन मूवी के नाम है जोकि हमारे लिए गर्व की बात है साउथ इंडियन मूवी सराई नोडू का रेकॉर्ड तो गजब है अलू अरजुन और रकुल प्रिट सिंस्टारर यह फिल्म ने यूट्यूब पर 200 मिलियन व्यूज पाए है जी हाँ दोस्तों, टोटल 200 मिलियन व्यूज यानि की पूरे 20 करोड व्यूज इतने व्यूज आज तक किसी फिल्म को नहीं मिला अब आप सोच रहे होगे की भई बंदा यह तो कमाई की ही बात किये जा रहा है खर्च की तो कोई बात ही नहीं कर रहा है तो चलो आपको यह भी बता देते है सबसे ज़्यदा महेंगी फिल्म का रेकोर्ड पाइरेट्स ओप करेबियन के नाम है 2400 करोड में बनी इस मुवी को रिलिज हुए कुल 8 साल हो गए पर आज भी इस मुवी का रेकोर्ड कोई भी दोस्तों किया आप सोच चकते है कि होलिवोड की मुवी हो और रोंग्टे खड़े कर देने वाला सीन ही ना हो अगला रेकोर्ड इसी बारे में है आर जोन क्युसेक और मॉर्गन लिली स्टारर होलिवोड की फिल्म 2012 में आपको एक से बढ़कर एक खतरनाक सीन देखने को मिलेंगे जिसे देखके आप पुरा हिल जाएंगे यह मुवी 750 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ डिजास्टर मुवी में टॉप लिस्ट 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 लेकिन इस मुवी ने तो मानों फिल्मी दुनिया में तहल कही मचा दिया था कोई मुवी ने ज्यादा तर के वसकार जीते होने सोचिए तो या फिर चार लेकिन इस मुवी ने कुल 11 ओसकार चृट जीते थे जी हाँ दोस्तों कूल 11 ओसकार दुनिया पर में सबसे ज़ादा ओसकार ओसकार जीतने का रेकोर्ड इसके नाम पे इस फिल्मे अपने लियार तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा जिससे मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिले